तो आज लेखते हम लोग size 27 E का first question इस वादे 27 E के पहरे question के का जारा हम लोग से find the length and equation of line of shortest distance between the given lines मेरे पास दो line दिया हुए cartesian form में उसका equation मेरे पास x-3 by 3 is equal to y-8 by minus 1 is equal to z-3 by 1 और दोसर line मेरे पास दिया हुए x plus 3 by minus 3 is equal to y plus 7 by 2 is equal to z minus 6 by 4 यानि कि मेरे पास दो line के equation दिया हुए cartesian form में हम लोगों को इन दोनों line के बीच में perpendicular distance तो उस line के question यह हम लोग को बता नहीं है सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग सबसे पहले इसको हम लोग एक vector form में convert करते हैं अच्छा vector form पे convert करने से हम लोग इस line पे lie करने वाले एक general point लिख पाएंगे, कैसे, सबसे पहले मैं इसको lambda assume करता हूँ, इसको mu assume करता हूँ, और यहां मैं लिखता हूँ x की value कितना, 3 lambda plus 3, पहले बाले से लिखता हूँ y की value कितनी हो जाएगी, minus lambda plus 8, और z की value कितने हो माल लेता हूँ यह point P है यह point Q है तो P point के coordinate यह है और Q point के coordinate यह है अब समझना मेरे पास अगर P Q यह आगया है तो मैं P Q निकाल सकता हूँ क्या Q minus P करके निकाल सकता हूँ तो यह क्या हो जाएगा मेरे पास minus 3 mu minus 3 और minus में 3 lambda plus 3 2 mu minus 7 minus में कितना – lambda plus 8 और यहाँ पर मेरे पास कितना हो जाएगा 4mU plus 6 और मायनस में कितना lambda plus 3 अब जरहा इसको solve कर लेते हैं ये हो जाएगा – 3mU minus 3 और यहाँ – 3 lambda ठीक है? और – 3 हो जाएगा यहाँ पर कितना हो जाएगा 2mU minus 7 plus lambda minus 8 यहां पर कितना हो जाएगा ? 4 µ ile 6- Add two यह मेरे पास PQL का Direction Ratio अगया अगर हम लोग इस 9- sat बोलते हैं तो PQ जो होगा वो 11 और L2 दूनों के perpendicular होगा क्योंकि हम लोग जानते हैं shortest distance is the perpendicular distance के जानते हैं हम लोग shortest distance is the perpendicular distance तो मेरे पास PQ line direction ratio है मेरे पास 11 line direction ratio है कौनसा यह तिनों यहां देखो, यह तीनो, यह तीनो क्या है, यह तीनो L2 लाइन की direction ratio है, यह तीनो क्या है, यह तीनो L2 लाइन की direction ratio है, तो अगर मैं PQ.L1 करो तो वो 0 होगा, क्योंकि PQ और L1 perpendicular है, और अगर कोई दो लाइन perpendicular होता है, हमका dot product 0 होता है, और ऐसे एकर मैं PQ.L2 करो तो वो भी 0 ह होगा क्योंकि PQ और L2 इव पर्पेंडिकुलर है और कोई दो लाइन अगर पर्पेंडिकुलर होता है उनके डॉट प्रेक्ट हमेशा 0 होता है तो अब यहां से मैं क्या करने वाला हूँ पहली बार PQ.11 इकवल टू जीरो करने वाला हूँ दूसरी बार PQ.L2 इकवल टू जीरो करने वाला हूँ इससे मेरे पास लेंडा और मुकी वैलिव आ जाएगा और में दे पास P और Q पॉइंट आजाएगा P और Q पॉइंट आने गाद मैं इन दोनों को बिदम सॉर्टस इस्टंस भी निका करने वाला हूँ और मैं करने वाला हूँ पीक्यू अजीरो और P Q.L2 इकवल टू जीरो चल्व करते हैं ठीक है यहां कितना है मेरे पास 3 3 माइनस 3 म्यू 1-3 बह्मिनपा मना-6 प्रस में माइनस 1 और यहाँ पर कितना 2μू प्लस लेमडा माइनस 15 और प्लस में कितना 1 और यहाँ कितना है 4μू माइनस लेमडा प्लस 3 इक्वल टो 0 ठीक है यहाँ पास पहली एक्वेशन होगी दूसरी एक्वेशन लिख लेते हैं माइनस 3 और यहाँ पर कितना माइनस 3μू माइनस 3 ल लेटार करें पर दो स्था तो ओधार कितना हो जाएगा माइलस भन्स और यहां कितना हो जएगा मारे था माइलस फुर्ड है edi हो जाएगा two mu यानि-seven here अब देखना मैनि-9 lmd मैनि-11 . यानि हो जाएगा और यहां देखना 15 three 18 मैना इत्यों क्टिश जाएगा यानि मेरे पास क्या हो जाएगा 7 new equal to minus 11 lambda ठीक है यह मेरे पास पहली question से आ गई अब इसको solve करते हैं इसको solve करते हैं यहाप यह हो जाएगा कितना मेरे पास 9 mu plus 9 lambda plus 18 ही है हो जाएगा मेरे पास 4 mu plus 2 lambda minus 30 plus 16 mu minus 4 lambda plus 12 equal to 0 अब समझे रहा 9 mu है 4 mu है और 16 mu है 16 4 20 और यह 29 mu हो गया अच्छा 9 lambda है 2 lambda है 9 to 11 हो गया और कहा lambda ही है 11 minus 4 कितना हो गया 7 lambda और यहां देखते है 18 है यह 12 है यह minus 30 यानि 18 12 30 होता है minus 30 से कटी है यानि कि यह मेरे पास 0 यानि कि यह मेरे पास दूसरा equation है ठीक है अब इन दोनों को solve कर लेते हैं यहां से मेरे पास कितना आ जाता है यहां से मेरे पास यहां अगर एक काम करूँ मैं ठीक है 29 mu plus 7 और lambda कि से कही है कैसे क्योंकि solve करने के बाद मेरे पास minus 11 को यदर भेजूँगा तो something mu equal to 0 तो यहां नहीं कि mu equal to 0 समझ गए क्या अरे समझे की नहीं अज़े समझाता हूँ रूको यहां मैं लिखता हूँ क्या minus 29 into 11 mu plus 7 7 और 49 mu और minus 11 को धर भेजूँगा 0 0 ही हो जाएगा तो यहां पर आएगा मेरे पास something mu equal to 0 और something mu जो होगा equal to 0 उसमें हम लोग लिख सकते है mu equal to 0 तो मेरे पास mu equal to 0 आगया अब mu को यहां पुट करूँगा तो lambda equal to 0 मतलब मेरे पास भाई सहाव क्या आएगा मेरे पास मेरे पास दो चीजी आए mu equal to 0 और lambda equal to 0 अब यहां मैं पुट करता हूँ mu equal to 0 lambda equal to 0 तो यह कितना हो जाएगा मेरे पास p point जो हो जाएगा थोड़ा कबाड़ा हो गया यहां पर फिर भी adjust कर लेंगे आपन यहां कितना हो जाएगा 3, 8, 3 3, 8, 3 और यहां कितना हो जाएगा minus 3, minus 7, 6 minus 3 और minus 7 और 6 ठीक है तो भाई सहाँ मेरे पास p point आगया q point आगया अब मैं इन दोनों के बीच में shortest distance भी निकाल सकता हूँ और इन दोनों से पास करने वाले राइन की equation भी लिख सकता हूँ चलो करते है next page पे अब अगर p q निकाल ले तो यह कितना हो जाएगा मेरे पास 3 plus minus 3 यानि कि प्लस 3 हो जाएगा यह हो जाएगा 6 का square plus 15 का square और यह कितना हो जाएगा 3 minus 6 minus 3 का square यह हो जाएगा मेरे पास कितना 36 plus 2 to 5 और प्लस में 9 ठीक है अगर मैं यहाँ पर solve करो 2 to 5, 36, 9 तो यह हो जाएगा 15 और यह 5 यानि कितना हो जाएगा 22 यह हो जाएगा मेरे पास 7 to 70 ठीक है तो root over 270 अच्छा इसको मैं लिख सकता हूँ कितना 9 into 30 यानि कि इसको लिख सकता हूँ है 3 root over 30 अब मेरे को पता है 2 point से pass करने वाले line की equation अपनको निकार गी हो 2 point से pass करने line की equation क्या होती x minus x1 by x2 minus x1 equal to y minus y1 by y2 minus y1 equal to z minus z1 by z2 minus z1 ठीक है अब मेरे पास x1, y1, z1 इसको माल लेते है x2, y2, z2 इसको माल लेते हैं काफी simple मेरे पास क्या हो जाएगा x minus 3 equal to y minus 8 equal to कितना z minus 3 और यहाँ पे क्या हो जाएगा minus 3 minus 3 minus 6 minus 7 minus 8 कितना minus 15 और यहाँ पे कितना हो जाएगा 6 minus 3, 3 यह हो जाएगा मेरे पास line की equation लेकिन मेरे पास answer तो यह दिया नहीं हुआ है तो एक काम करते हैं हम लोग एक काम करते हैं इसको लिखते हैं हम लोग minus 3 into 2 इसको लिखते हैं हम लोग minus 5 into 3 लिख सकते हैं क्या या 5 into minus 3 लिख लो ठीक है और इसको हम लोग लिख लेते हैं z minus 3 और यहां पर दिखे लेते हैं हम लोग कितना 3 into minus 3 into minus 1 ठीक है अब देखना minus 3 minus 3 और minus 3 हम लोग हटा सकते हैं और यह हो जाएगा x minus 3 by 2 equal to y minus 8 by 5 equal to z minus 3 by minus 1 ठीक है अच्छे यहां से minus 3 हटाया क्योंकि direction ratio आप simplest ratio में रहता है मना direction ratio अपने simplest form में रहता है इसी बेसर में लोग हटा सकते हैं ठीक है चलो अगले वीडियो हम देखते हैं को ला question